सकुषल संपन्ध हुआ लोगसभा चुनाओ 55.2-2 प्रचिशत वोटिंग हुई गाजिपूर सीट पर लोगसभा चुनाओ के आकरी चरण में हाई प्रोफाइल सीट गाजिपूर में लगभग 55.2-2 प्रचिशत मद्दान हुआ सबसे ज़्यादा मद्दान गाजिपूर सदर बिधान सभा में 57.6-6 प्रचिशत और सबसे कम मद्दान जमानिया बिधान सभा में 49.97 प्रचिशत हुआ गाजिपूर लोग सभा के सामाने निर्वाचन 2024 को सकुसल निस्पक्च एवं सांतिपूर धंग से संपन कराने के उद्देश से जिल्या निर्वाचन अधिकारी आरिका खौरी एवं पुलिस अधिक्चक ओमबेर सिंग ने एक जून को मद्दान दिवस पर जनपत के विभ जनपत के विभिन मद्दान केंद्रों का निरिक शड़कर आवस्यक दिसा निर्देश दिये गए इस दोरान गाजीपूर में वीवी पैट मसीन में खराबी होने का असर मद्दान पर पड़ा ऐसे में विदानसवा छेत्र सदर छेत्र के वीका पूरबूत नंबर 146 पर पस पोलिंग कराए गई दरजनों पोलिंग बूथों पर वीलचेर की वेवस्ता नहीं की गई थी जिससे दिव्यांग जनों एवं बुजुर्गों को दिक्कते उठानी पड़े जनपत के कई बूथों पर सेल्फी पॉइंट बनाए गए जिस पर नए मद्दाता के साथ अपना वोड दिया और यहां पर काफी अच्छी संख्या में लोग आ गए हैं और कतार में खड़े हैं मैं सबसे अफील करना चाहूंगी कि गाजीकूर के सभी मत दाता आज चुटी ना मनाए घर से निकलके अपने बूथ पर जाए और बोड जरूर डाले लोग तंत्र को अपना युग दान बहुत व्यापक सर्वेवस्थाएं होती हैं जब घर में शादी होती है तभी हम लोग कितनी विवस्था करते हैं यह तो बहुत बड़ा एक आयोजन है इसमें हजारों हमारे कार्मिक लगते हैं तेरह हजार के आसपास तो हमारे मददान कार्मिक हैं उसके अतिरिक अन्य जो अधिकारी करमचारी हैं पुलिस कोर्स हैं बहुत भारी संख्या में लोग लगते हैं और यह सब इसलिए कि हमारे मददाता जो हैं 29 लाख 33,000 के आसपास मददाता काजिकुर में हैं उनको